प्रस्तुत है कहानी प्रेत -मुक्ति, कहानीकार शैलेश मटियानी, और इस कहानी को मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही हूँ। यहाँ इस कहानी की ऑडियो फाइल प्रस्तुत की जा रही है। आपको अगर लिखित में यह कहानी चाहिए तो उसका लिंक मैं नीचे दे रही हूँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो आइए कहानी शुरू करते हैं। आधी नदी पार कर चुके थे कि जलांजलि छोड़ने के लिए पूर्वाभिमुख होते ही सूर्य और आंखों के मध्य धूमकेतु सा दिखाई दे गया। पूरी आंखें खोलने पर देखा कि उत्तर की ओर जो शूद्रों का शमशान देवगढ़ है, वहीं से धुआं ऊपर उठ रहा है और हवा के प्रवाह की दिशा में धनुषाकार झुककर सूर्य के समानांतर धूमकेतु की तरह लटक गया है। ओम विष्णुर विष्णुर विष्णुर। पांडे जी के घुटने पानी के अंदर आपस में टकरा गए और अंजलि में भरा जल ढीली पड़ी हुई उंगलियों से रीत गया। कहीं अचेतन मन में एक आशंका तेजी से उठी कि कहीं कहीं किशन राम ही तो नहीं मर गया है, और पांडे जी के घुटने फिर थरथरा गए और उन्हें लगा कि उनके और सूर्य के बीच में धूमकेतु नहीं बल्कि उनके हलिया किशन राम की आत्मा प्रेत की तरह लटकी हुई है। गले में झूलता यज्ञोपवीत, माथे में लगा हुआ श्रीखंड तिलक और आत्मा का जातीय संस्कार बार बार अनुभव कर रहा था कि ऊपर शमशान से अछूत केशव की अस्थि मज्जा को बहाकर लाती हुई सुयाल नदी का निषिद्ध जल उनके पांव से टकरा रहा है। हो सकता है ऊपर से अधजला मुर्दा ही नीचे को बहा दिया गया हो और वहीं पांव से टकरा जाए, लिपट जाए। नदी पार करके गांव की ओर बढ़ने की जगह पांडे जी तेजी से इस पार ही लौट आए। उन्हें लगा था कि आगे की ओर पानी चीर सकने की सामर्थ्य उनके घुटनों में नहीं रह गई है। धुआं देखने से पहले भी आधी नदी पार करने में न जाने इतने आकस्मिक रूप से क्यों किशन राम की याद आ गई थी कि उन्हें लगा था कि वे नदी के पाट को अपने पांव से ठीक वैसे ही चीर रहे हैं जैसे किशन राम हल की फाल से खेत की मिट्टी को चीरता है। अब भी बिना किसी प्रत्यक्ष कारण के ही आखिर क्यों उनकी कल्पना के आकाश में वह आशंका का यह धूमकेतु एकाएक उतर आया है कि किशन राम ही मर गया होगा और उसी का शव जलाया जा रहा होगा। हो सकता है चिता न जल रही हो, नदी के किनारे मछली मारने वालों ने ही आग जला रखी हो।
पांडे जी का मन हुआ कि किनारे का जल हाथ में लेकर उसे सूंघें कि उससे शवदाह की गंध फूट रही है या नहीं। उन्हें याद आया कि जब कभी हल जोतते जोतते बैल थाम कर किशन राम उनके समीप आ जाता था सुरती मांगने को, तो उसके मैले कपड़ों से ठीक वैसी ही तीखी गंध फूटने लगती थी जैसे सुरती की गांठ तोड़ते हुए फैलती है। कहीं ऐसा न हो कि पानी से भी वैसी ही तीखी गंध फूट आए। अपनी अजीब अजीब कल्पनाओं पर पांडे जी को हंसी आने लगी। किशन राम की बातों को लेकर जो कमजोरी उनके मन में है, जो द्वंद्व उनके अचेतन में चलता रहता है, उसके इस मृत्यु की आशंका से जुड़ जाने के कारण ही मन अपनी स्वाभाविक स्थिति खो बैठा है, ऐसा उन्हें लगा। तो वे किनारे किनारे चलने लगे। देवगढ़ लगभग एक मील दूर था वहां से। खुले मैदान की भुरभुरी मिट्टी में रेंगती हुई गर्भवती नागिन जैसी पहाड़न सुन्याल नदी उल्टी दशा को लौटती अनुभव हो रही थी। चंद्रमा की तरह सीधी किरणों के पानी की सतह पर हवा से कांपने की स्थिति में नदी भी अपने साथ चलती लगती है। ऐसे में हो सकता है किशन राम का अधजला शव इसी बीच बहा दिया गया हो, तो वह भी पांडे जी के साथ ही उत्तर दिशा की ओर लौटने लगे। साथ ही उन्हें सामने एक गहरा ताल दिखाई दिया तो लगा कि कहीं ऐसा तो ना आ, हुआ हो कि शव यहाँ तक बह आया हो और मछलियां उसे नोच रही हों। एक बार गहराई तक उस ताल में झांक कर पांडे जी और भी तेजी से चलने लगे ताकि आशंकाओं का समाधान हो जाए तो मन की इस विभ्रांति से मुक्ति मिले। केवलानंद पांडे जी और किशन राम की उम्र में विशेष फर्क नहीं था। शायद दो तीन वर्ष बड़ा हो किशन राम, मगर पांडे जी की तुलना में किशन राम बहुत जल्दी बूढ़ा दिखने लग गया था। पचपनवा पार करते हुए भी पांडे जी के गौर प्रशस्त ललाट में श्रीखंड का तिलक रेखाओं में नहीं डूबता था, मगर किशन राम की कमर झुक गई थी। केवल पांडे ने बचपन से ही किशन राम को देखा था। किशन राम के पिता की तीन पत्नियां थीं और बहुत बड़ा परिवार था। खाने पहनने को पूरा पड़ता नहीं था, मगर परिश्रम का बोझ दिन रात कंधों पर लदा रहता था। पांडे जी को याद नहीं पड़ता कि कभी उन्होंने किशन राम में किशोर अवस्था की चंचलता या जवानी के उद्दाम आवेग को उसके चेहरे या उसकी आंखों से फूटता हुआ देखा हो। जब भी देखा, हल या हथौड़े हंसे की मूठ थामे काम में जुटा हुआ देखा। किशोर अवस्था गांव में गुजार कर मिडिल पास करके पांडे जी पहले मामा के यहाँ नैनीताल और फिर वहां से अपनी वागदत्ता के पिता के पास जाकर बनारस पढ़ने चले गए थे।
नैनीताल में हाई स्कूल और बनारस से शास्त्री करके पांडे जी फिर घर ही लौट आए थे। छोटे भाई सब पढ़ रहे थे और पिताजी अत्यंत वृद्ध हो चुके थे। यजमानी बहुत बड़ी थी, उसे संभालना आर्थिक और नैतिक दोनों दृष्टियों से आवश्यक था। घर लौटने पर पांडे जी को पता चला था कि किशन राम से ही इस बीच उसकी माँ मर गई थी। यह किशन राम से ही उनको पता चला था और यह भी पता चला कि वह अपने मामा के यहाँ चला गया था। मामा लोहार था, मगर किशन राम सिर्फ किसानी या ओढ़गिरी जानता था और गरम लोहा पीटते में अपने दाएं हाथ की उंगलियां पिटवा बैठा था। हाथ बेकार हो गया था तो मामा ने भी दुरा दिया था और वहां से पत्नी को लिए लिए ससुराल चला गया था। तो ससुराल सालों ने भी उसकी घरवाली को तो रोक लिया और उसे विदा कर दिया। दाएं हाथ की तीन उंगलियां गिर गई थी, शेष दो से सोटा और बाएं हाथ से हल्की मूठ पकड़कर बैलों को ऊंची हाँक लगाते हुए किशन राम की आवाज पांडे जी ने गांव की सीमा में पहुंचते ही सुनी थी। और जब रास्ते में ही किशन राम के पास रुककर उसका दुख सुख पूछ लिया था तो लगा था जैसे किशन राम अपनी सारी गाथा उन्हीं की प्रतीक्षा में अपनी छाती में दबाए हुए था, क्योंकि जिस तरह धीरे धीरे उसकी आंखें भरती चली आई थी, उसे लगता था कि बहुत गहरे दबाई हुई व्यथा ऊपर उठ रही है, जैसे बांध बांध कर ऊपर की ओर उठाया हुआ पानी धीरे धीरे आगे बढ़ता है। किशन राम को रोते हुए देखने का यह पहला अवसर था, अन्यथा उसकी खुश्क आंखों में एक दीन मुस्कुराहट ही उन्होंने सदैव देखी थी और कठोर परिश्रम के कारण पसीने से लथपथ उसकी देह देखने से ही यह अनुभूति हो पाती थी कि उसके सारे आंसू यूं ही शरीर के जोड़ जोड़ से नितर जाते हैं। और पांडे जी को तब भी विचित्र सी कल्पना हुआती थी कि किशन राम अभिशप्त इंद्र है और उसकी सारी देह में आंखें ही आंखें फूट आई हैं। पसीना भी वह कुछ इतने जतन से पहुंचता था कि लगता था गालों से नितरते हुए आंसू पहुंच रहा हो। और एक टक उसकी ओर देखते रहने पर मुंह में खारा खारा स्वाद उभरने लगता था। लेकिन तब तक सुरती की गांठें तोड़ने जैसी तोड़ने की जैसी तीखी गंध उसके कपड़ों में से नहीं आती थी। बनारस से लौट आने के बाद केवल पांडे जी ने देखा था कि उम्र में बड़ा होने पर भी उनके गौर, बलिष्ठ और खुले हुए शरीर की तुलना में किशन राम ऐसा लगता था जैसे इतने वर्षों के बीच प्रकृति ने उस लोहे को गर्म करके उसके दुर्भाग्य की चोटों से पीट पीट कर थोड़ा बहुत फैला दिया है, बस।
पांडे जी को बार बार वह अनोखा दृश्य याद आता था जब चौदह वर्ष की उम्र में ही शादी हो जाने के बाद किशन राम दुरून के लिए अपनी पत्नी को उसके मायके ले जा रहा था और वह मिडिल स्कूल से लौट रहे थे। छोटी सी ठिकनी सांवली लड़की बीड़ी पीते हुए उसके पीछे पीछे चली जा रही थी और जब किशन राम ने महाराज कहकर पांडे जी को प्रणाम किया था तो उसने जल्दी में बीड़ी को अपनी हथेली में ही घिस लिया था और फिर रो पड़ी थी। पांडे जी को हंसी आ गई थी। किशन राम भी हंस पड़ा था। गुसाई, हमारी कौम में तो सारे कर्मकांड बचपन में ही सीख लेती हैं छोरियां। और आखिर शर्माते शर्माते पूछने लगा था कि शास्त्रों के अनुसार किस उम्र तक प्यार आपस में प्यार करना निषिद्ध है। शास्त्र का उच्चारण करने में किशन राम का कंठ कुछ थरथरा गया था। पांडे जी बचपन से ही तीव्र बुद्धि के थे, समझ गए कि किन्हीं सयानों की बात को गांठ बांधे हुए है। किशन राम के भोले निश्चल स्वभाव के प्रति उन्हें शुरू से ही आत्मीयता सी थी और यह कहते कहते उस दिन उन्होंने भी किशन राम की घरवाली को देख लिया था कि अरे यार किशन राम, अभी तो खुद मैंने कोई शास्त्र नहीं पढ़ा है, पिताजी काशी भेजने वाले हैं संस्कृत पढ़ने, दस बारह वर्ष लौटने पर तुझे बताऊंगा कि शास्त्रों में क्या लिखा है। कई वर्षों के बाद एक बार छुट्टियों में घर लौटे थे कुछ दिनों को, तो उन्होंने किशन राम से पूछा था कि किशन, कोई संतान हुई या नहीं? और किशन राम किशन राम के उत्तर से उन्हें लगा था कि जैसे वह उसी दिन की प्रतीक्षा में है अभी, जबकि पांडे जी उसे शास्त्रों में लिखा उत्तर बताएंगे। काशी से शास्त्री करके लौट आने के बाद भी उनका मन वही प्रश्न पूछने को हो रहा था कि किशन राम ने किशन राम ने अपनी दुखगाथा को बताया, जिसे सुनकर उनका मन भर आया और उन्होंने अनुभव किया था कि इस बार अध जले प्यार को अपनी हथेली में घिस लेने की जगह किशन राम की घरवाली ने उसके कलेजे के साथ घिसकर उसे बुझा दिया था। और उन्हें लगा था कि किशन राम के प्रति उनकी संवेदनशील कल्पना पर उसकी घरवाली उस दिन की तरह रो नहीं रही, बल्कि खिलखिला रही है। बचपन बीतते बीतते ही शादी हो गई थी और जवान होते होते संबंध टूट गया था। उन दिनों किशन राम अकेला ही रहता था। उसके पिता के मना करने के बावजूद पांडे जी के पिता ने किशन राम को ही अपना हलिया रख लिया था। हलिया रख लेने के बाद खुद उन्होंने तथा पांडे जी की मां ने किशन राम से कहा था कि किशन राम, पहली तो डाल पर बैठी हुई जैसी फुर्र उड़ गई, अब तू क्यों उसके लिए जोग धारण कर रहा है? अरे तू ब्याह कर लेता तो हमारी खेती भी कुछ और ज्यादा संभलती, बिना जोड़ी का बैल तक नहीं खिलता रे। अरे तू तो हलिया है, नहीं करता दूसरा ब्याह तो पहली को ही लौटा ला।
किशन राम जानता था कि एक तो बिन घरवाली का हलिया वैसे ही पूरा श्रम नहीं कर पाता गुसैयों के खेत में, उस पर उसका दायां हाथ पूरा नहीं लगता है। उसने एक दिन हाथ जोड़कर अपनी अनुपयोगिता को स्वीकार कर लिया था और अपने सौतेले भाइयों में से किसी को रख लेने के लिए कहा था। बौरान मैं अभागा तो हाथ से झड़ी लोथ ही नहीं लौटा पाया, कलेजे से झड़ी लोथ कैसे लौटा पाऊंगा, ऐसा उसने कहा। और उन दिनों गांव भर में यह बात फैल गई कि सयानी औरत का माँ का मन भी कैसा कोमल होता है। खुद कुसमावती बहुरानी जी ने ही अपने हाथों से किशन राम के आंसू पोंछ दिए थे। केवल पांडे जी के पूछने पर ही कुसमावती बहुरानी जी की आंखें फिर गीली हो आई थीं। बोली थी, हिया हिया सभी का तो एक होता है केवल। मैंने आंसू पोंछे थे तो मेरे पांव के पास की मिट्टी उठाकर कपाल से लगाते हुए बोला, पौराण जी, पारस मणि ने लोहे का तसला छू दिया है, मेरे जन्म जन्म के पापों का तारण हो गया है। शूद्र कुल में जन्मा है मगर बड़ा मोह, बड़ा वैराग्य है किसनिया छोरे में। पांडे जी भी अनुभव कर रहे थे कि कहीं पहली पत्नी के प्रति किशन राम में बहुत बड़ा मोह था और इसलिए इतना गहरा विराग भी है। मगर उन दिनों हफ्ते हफ्ते किशन राम अपने कपड़े भी धो लेता था, भोजन भी नित्य समय पर कर लेता था। खेतों में काम होता तो पांडे जी के घर से ही रोटियां जाती थीं और विनम्रता पूर्वक किशन राम केवल पांडे जी की पत्नी से कह देता था कि बौरान जी, रोटियां मुझे टाइम से ही देना। एक दिन खेत जोतने से निपटकर किशन राम सुयाल के किनारे कपड़े धो रहा था। लंगोटी पहनकर शेष कपड़े सूखने डाल रखे थे। यजमानी से लौटते हुए पांडे जी आए थे तो उनके नदी पार करते समय पानी से अलग हट गया था कि उसके पांव का छुआ जल उन्हें ना लगे। पांडे जी ने यजमानी से मिली हुई मिठाई में से कुछ मिठाई उसे दी थी और कहा था, किशन, अच्छा नहीं किया भवानी ने, नहीं तो तुझे अपने हाथों से खाना पकाना, खाना पकाने और कपड़ा धोने से मुक्ति मिलती। किशन राम के हाथ जोड़ाए थे और होठों पर हल्की सी हंसी। महाराज, जिस दिन बड़ी बौरानजियों की सोने की छड़ी जैसी उंगलियों की ममता पाली मेरी आंखों ने, उस दिन से कलेजे की जलन से कुछ मुक्ति मिल गई है, इतना ही बहुत है। और यूं ही वर्षों बीत गए थे। धीरे धीरे किशन राम की कमर भी झुकने लगी थी, मगर उसने हल नहीं छोड़ा था और जब तक वह हल नहीं छोड़े तब तक हलिया ना बदला जाए, केवल पांडे इसका निर्णय कर चुके थे।
जरूरत पड़ने पर रोजाना मजदूरी देकर खेत जुतवा लिए जाते थे, मगर किशन राम को कोई नहीं टोकता था। केवल पांडे जी की पत्नी चंद्रा बहुरानी भी अपनी सास की सी ही सहानुभूति उसके प्रति रखती थी। और कभी-कभी किशन राम कह देता था कि बड़ी बहुरानी जी की तो देही दे गई है, आत्मा तो छोटी बहुरानी जी में समा गई है। और ऐसा कहने के बाद बहुधा वह पांडे जी से आत्मा के संबंध में तरह-तरह के प्रश्न पूछने लगता था कि महाराज, शास्त्रों में तो आत्मा परमात्मा के ही मंत्र लिखे रहते हैं ना, आपके चरणों का सेवक ठहरा, दो चार मंत्र मेरे अपवित्र कानों में भी पड़ जाएं तो मेरी आत्मा का मैल भी छंट जाए। क्या करूं गोसाई, घास खाने वाले पशु बैल नहीं हुए, अनाज खाने वाला किशन राम ही हो गया। महाराज, मरने के बाद आत्मा कहीं परलोक को चली जाती है या इसी लोक में भटकती रह जाती है। चौरासी लाख योनियों से भी इतर एक योनि और प्रेतात्मा योनि होती है। यह जानने के बाद से किशन राम और भी अधिक जिज्ञासु हो गया था कि आत्मा की इच्छा न होने पर भी क्या देह मात्र की इच्छा से प्रेत योनि मिल सकती है। जब यजमानी में नहीं जाना होता था तो पांडे जी खेतों में चले जाते थे। उन्हें इस बात का बोध भी था कि जब चंद्रा बहुरानी खेतों में होती हैं तो किशन राम एकदम दत्तचित्त होकर काम करता रहता है, मगर जब पांडे जी खुद होते हैं तो बार बार सुरती मांगने के बहाने उनसे तरह तरह की बातें पूछने लगता है। फिर भी पांडे जी किशन राम के प्रति कठोर नहीं हो पाते थे। जैसी बहकी बहकी बातें वह इन दिनों किया करता था, उससे लगता था कि किशन राम की चेतनाएं बहुत जल्दी जल्दी अंतर्मुखी होती जा रही हैं। उसकी खुश्क आंखें इतनी धंस गई थी अंदर कि मरने के बाद तालाब में डूबी हुई मछली जैसी कोई चीज उनमें चमकती लगती थी और पांडे जी को लगने लगता लगा था कि यह उसकी मृत्यु का पूर्वाभास है। औरत संतानहीन लोगों की इस लोक से मुक्ति नहीं हो पाती है और वे रात रात भर मशाले हाथ में लिए अपने लिए पत्नी और संतति खोजने की तृष्णा लिए कायाहीन प्रेत रूप में भटकते रहते हैं। ऐसा कभी पांडे जी ने ही उसे बताया था। क्या बताया था कि औरत और संतान से हीन लोगों की इस लोक में लोक में मुक्ति नहीं हो पाती है और वे रात रात भर मशाले हाथों में लिए अपने लिए पत्नी और संतति खोजने की तृष्णा लिए कायाहीन प्रेत रूप में भटकते रहते हैं। यह बात पांडे जी ने ही उसे यानी किशन राम को कभी बताई थी। और साथ ही यह भी बताया था कि उच्च जाति के लोग जो प्रेत योनि में ज्यादा नहीं जाते हैं, औरत या संतति संतान से वंचित रहने पर भी उसका कारण यह है कि उनकी सदगति शास्त्रोक्त यानी शास्त्रों के अनुसार जो पद्धति होती है उससे हो जाती है।
और यह सब जानने के बाद से किशन राम निरंतर उनसे तरह तरह के प्रश्न पूछा करता था। अभी कुछ ही दिन पहले उसने फिर पूछा था कि खुद प्रेत योनि से भटका जाए या कि जिस पर तृष्णा रह गई हो उस पर प्रेत रूप में छाया जाए, तो इससे मुक्ति का उपाय क्या है? बहुत गहराई से पूछने पर किशन राम कुछ खुला था। महाराज, आप तो मेरे इष्ट देवता सरीखे ठहरे, आपसे क्या छिपाना। इधर शरीर बहुत कमजोर हो चला है, समय से खा नहीं पाता हूँ, वात पित्त बढ़ गया है, ठीक से आंख नहीं लग पाती और नहाने कपड़े धोने की शक्ति अब रही नहीं गुसाई जी। और जब जब भूख से पेट जलता है, जब जब खांसी और चड़क से देह फूटने को हो आती है और इधर उधर झांकने पर सिर्फ अपनी ही दुर्गंध, अपनी ही प्रेत जैसी छाया घेरने लगती है, तो पापी चित्त बस में नहीं रहता गुसाई जी। जिसे जवानी के दिनों में कभी गाली नहीं दी, उसे अब मरते समय न जाने कैसी कैसी भयंकर और पलीत गालियां बकने लग जाता हूँ। आत्मा फांसी के फंदे पर लटकती हुई लटकी हुई धिक्कारती रहती है कि किशन राम अब मसान धर की तरफ जाते हुए अपनी घरवाली को रान पातर मत कहे, मत कह रे कसाई। मगर ये दो ठूंठ उंगलियां चरस भरी हुई बीड़ी जैसी सुलगती हुई मेरे कपाल को दागती रहती हैं कि अरे पात्रा, तूने जो मेरा कलेजा ही नहीं निकाल लिया होता तो आज इस वृद्धावस्था में तू नहीं तो कोई और तो होती। किशन राम, भवानी का भवानी को तू भूला नहीं है रे। जैसे दगा करके वह गई है तेरे साथ, किसी और के साथ करती तो वह थू थू थकता और दूसरी ले आता, मगर तेरा मोह तो घटा ही नहीं उससे। केवल राम केवल पांडे ने किशन राम से कहा, गुसाई जी, डाल पात टूटा वृक्ष तो फिर से पंगुर जाता है, मगर जड़ से उखड़ा हुआ वृक्ष क्या करे। जब तक हाथ पांव चलते रहे, टैम से पेट की आग बुझाना, टैम से मैले कपड़े धोना इसलिए करता रहा कि नहीं कर पाऊंगा तो भवनी छोरी के लिए गाली निकलेगी मुंह से। महाराज, आपने तो उस पुरपुतली की तरह मेरे आगे पीछे उड़ता हुआ देखा ही था। किसे? उसकी जो पत्नी थी उसको पुरपुतली की तरह मेरे आगे पीछे उड़ता हुआ देखा ही था। उस छोटी सी छोरी को गंवा देने के बाद सयानी औरत ले आता तो मुझे लगता कि मेरे आगे पीछे चील झपट्टे मार रही है। महाराज, आप भी कह रहे होंगे कि इस किसनुआ डोम की मती वृद्धावस्था में चौपट हो गई है, मगर मैंने उस पुरपुतली का सुख कभी नहीं खोना चाहा गुसाई जी। पांडे जी को लगा था कि धंसती हुई आंखों में जो तालाब में डूबी हुई मछली जैसी चमकती है, वह खुद तब का किशन राम ही अपनी भावुकता की गहराई में डूबा हुआ है। जब वह पीड़ी का बीड़ी का जलता ठूंठ हथेली में घिस लेने वाली भवानी को साथ लेकर शास्त्रों की व्यवस्था पूछता फिरता था।
महाराज, आजकल जो तड़प रहा हूँ तो इसलिए कि मलेच्छ योनि का पहले ही ठहरा, ऊपर से यह सांसारी कुटिल चित्त की हाय हाय है। गरुड़ पुराण सुनने को तो पहले ही हक नहीं ठहरा, फिर सुनाए भी कौन। कभी कभी जंगल में आंखें बंद करके लेट जाता हूँ गुसाई जीव कि कोई आकाश में उड़ता गरुड़ पक्षी ही मुझे मुर्दा समझकर मेरे माथे पर बैठकर टिटकारी छोड़ जाए। महाराज, अपने तारण तरण की उतनी चिंता नहीं है, मगर आत्मा इसी पाप से डरती है कि कहीं प्रेत योनि में गया तो उस बहनी छोरी को न लग जाऊं। हमारी सौतेली महतारी में हमारे बाप का प्रेत आने लगा है महाराज, और उसे उसके लड़के गरम चिमटों से दाग देते हैं। कहीं उसके लड़के भी उसे ऐसे ही ना दागे महाराज, जिसे जीते जी अपना सारा हक हुक्म होते हुए भी एक कठोर वचन तक नहीं कह सका कि जाने दे रे किशन राम, पुतली जैसी उड़ती छोरी है, जहां उसकी मर्जी आए वहीं बैठने दे, उसे ही मरने के बाद दागते कैसे देख सकूंगा। अच्छा गुसाई जी, अगर कोई आदमी जीते जी अपनी आंखें निकालकर किसी गरुड़ पक्षी को दान कर दे तो वह प्रेत योनि में भी अंधा ही रहता है या नहीं? पांडे जी अनुभव कर रहे थे कि ज्यों-ज्यों किशन राम मृत्यु की ओर बढ़ रहा है, त्यों-त्यों भवानी एक बच्ची की तरह रंग बिरंगी तितली की तरह उसके अंदर ही अंदर उड़ती हुई उसे भी एक ऐसे बचपन की ओर ले जा रही है जहां मन के बावलेपन को थामने की क्षमता न देह में रह गई है न बुद्धि में। वह डरने लगे थे कि कभी अपनी अंध भावुकता में कहीं सचमुच न किशन राम अपनी आंखें निकाल बैठे। उसकी धंसी हुई आंखों में झांकने पर उनको ही ऐसा लगता था कि किशन राम ने मछली पकड़ने के जाल को ऊपर से मूठ बांधकर नीचे की गहराइयों में फैला दिया है और बार बार उसकी आंतरिक वेदनाएं उस जाल में फंसकर छटपटाती हैं और वह बार बार उसे अंदर की ओर समेटने की कोशिश करता है और तब उसकी आंखों की झुर्रियां ऐसे आपस में सिमट आती हैं कि लगता है जाल की बंधी हुई मूठ एकदम कस गई है और डोरियों में भीगा हुआ पानी निचुड़ आया है। ऐसी आंखों को अपनी ही देह पर सहना कितना कठिन होता है, जिन्हें दूसरे तक ना सह सकें। उस निरे, अशिक्षित और अबोध किशन राम की आंखों की गहराइयों में जो चमक दिखाई देती थी, पानी के तल में मरी हुई मछली के चमकने की तरह, उसे देखने में देखते पांडे जी को यक्ष युधिष्ठिर प्रसंग याद आ जाता था और उन्हें लगता था कि बिना किसी प्रश्नाकुल आंखों के लिए तृप्ति पाए यह किशन राम उन्हें छोड़ेगा नहीं। सो उन्होंने किशन राम किशन राम से यह कहना शुरू कर दिया था कि शास्त्रों में यह भी लिखा था कि लिखा हुआ यह शास्त्रों में यह भी लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति आत्मिक रूप से प्रायश्चित कर लेता है वह अपनी मरणोत्तर स्थिति में स्वर्गवासी हो जाता है।
किशन राम के पूछते ही अब पांडे जी कह देते थे कि किशन राम, तू तो एकदम निश्चल, निर्वैर आत्मा वाला है, तो जैसे सात्विक लोग प्रेत योनि में नहीं जा सकते। मगर इससे किशन राम के प्रश्न ही घटे थे, उसकी बेचैनी, उसका दुख नहीं घटा था। पहले अपनी जिस बेचैनी को वह प्रश्नों में बांट देता था, अब वह और ज्यादा भरती जा रही थी उसकी आंखों में। और पांडे जी को लगता था कि किशन राम की यह तालाब में सिमटते हुए पानी जैसी बेचैनी यदि नहीं घटी तो उसकी आंखों की गहराइयों में डूब डूबी हुई अपनी ही अर्थी के बांस के सहारे टिके हुए शव जैसे उसकी आहत आत्मा एकदम ऊपर ही उतर आएगी। और आंखों के रास्ते जिनके प्राण निकलते हैं उनका चेहरा कितना डरावना हो जाता है। सुयाल के किनारे चलते चलते, सुयाल नदी, उसके किनारे चलते चलते पांडे जी को लग रहा था जैसे कोई उनकी पीठ पर लदी उस पोटली को नीचे धरती की ओर खींच रहा है जिसमें यजमानी से मिली हुई सामग्री है। दूर के गांव में एक वृद्ध यजमान की मृत्यु हो गई थी और तेरहवीं कराकर पांडे जी लौट रहे थे। पोटली में जो जौ तिल भी थे और एक जोड़ी बर्तन भी थे। बाकी बर्तन तो गति क्रिया के दिन ले चुके थे। आज सिर्फ एक लोटा और एक कटोरा, एक चम्मच, एक थाली थी। किशन राम के मरने पर हो सकता है उसके सौतेले भाई उसके थोड़े से जो बर्तन थे उन्हें समेट ले गए हों और संभव है अपनी ही नियत के कारण किशन राम के नाम पर कोई बर्तन ना लगाएं। पांडे जी को याद आया कि चंद्रा बहुरानी जो पानी का लोटा लाती थी उसे किशन राम छूता भी नहीं था। बहुरानी लोटे से पानी छोड़ती थी और वह दाईं हथेली होठों से लगाकर पीता था। सोचते सोचते पांडे जी को लगा जैसे किशन राम ही उनकी पीठ के पीछे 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 चलता हुआ लोटे को अपने होठों की ओर झुका रहा है। पांडे जी के पांव एकदम भारी भारी हो आए। उन्हें याद आया कि यजमान के मरने से पहले उन्होंने किशन राम को आश्वासन दिया था कि उसके मरने पर वह खुद उसका तर्पण कर देंगे और तब किशन राम आश्वस्त हो गया था कि महाराज, आपके हाथ की तिलांजलि से तो मुझ अभागे के समस्त पापों का तारण हो जाएगा। मगर कहीं ऐसा तो नहीं गुसाई जी कि आप जैसे पवित्र ब्राह्मण देवता से तर्पण कराने का मुझे कोई दंड भुगतना पड़े। पांडे जी भी जानते थे कि किशन राम का तर्पण उनके लिए शास्त्र विरुद्ध और निषिद्ध है, मगर उसे आश्वस्त करने का एकमात्र उपाय यही रह गया था। सो उन्होंने कह दिया था कि जाति तो सिर्फ मिट्टी की होती है, मिट्टी छूट जाने के बाद सिर्फ आत्मा रह जाती है और आत्मा कोई अछूत नहीं होती। मगर इस समय बड़ी दुविधा हो आई कि कहीं किशन राम सचमुच मर गया होगा तो क्या वह अपना वचन पूरा कर सकेंगे।
मन ही मन पांडे जी प्रार्थना करते जा रहे थे कि किशन राम ना मरा हो। गांव में उन दिनों सिर्फ दो के ही मरने की आशंका ज्यादा थी, एक किशन राम, दूसरी उसकी सौतेली माँ। पांडे जी की भावना थी कि वही मरी होती तो अच्छा था। शमशान तक पहुंचे तो सिर्फ वहां सिर्फ बुझती हुई चिता शेष रह गई थी। केवल पांडे शमशान पहुंच गए हैं और देख रहे हैं कि वहां बुझती हुई चिता शेष है। मुर्दा फूंकने वाले सब जा चुके थे। पांडे जी अपने बाहरी आचार संस्कार में शूद्रों को जितना अछूत समझते थे, आत्मिक संस्कार में नहीं। पिता और माँ से उन्होंने उदार संवेदना और मानवीयता पाई थी, मगर अपनी परंपरागत सामाजिक व्यवस्था में जितना उन्हें बाहरी आचार व्यवहार को जीना पड़ता था, उतना अपने आत्मिक संस्कार को नहीं। सो आत्मा से घृणालु न होते हुए भी एक वितृष्णा सी उनको हो आई थी। किशन राम के संबंध में जिज्ञासा और बढ़ गई थी, मगर दूर से पूछ लेने की जो सुविधा समझी थी वह भी अब नहीं रही थी, क्योंकि कोई था ही नहीं वहां। जानना चाहते थे कि किशन राम था या फिर उसकी सौतेली माँ थी, या आकस्मिक रूप से मरा हुआ कोई और। मगर दूर से देखने पर चिता में शव भी जलता दिखाई नहीं दे रहा था। संभव है अच्छी तरह पूर्ण दाह कर दिया गया हो, संभव है अधजला शव बहा दिया हो। वितृष्णा और निषेध के बावजूद पांडे जी थोड़ा और आगे बढ़ गए। अजीब मनः स्थिति उनकी हो गई थी। यह आशंका उन्हें पीछे लौटा ले जाना चाहती थी कि कहीं दूर खेतों में काम करता या कोई और आता हुआ आ, कोई यूं शमशान टटोलते देखेगा, उनको देखेगा तो न जाने क्या समझेगा कि एक अछूत के शवदाह के बाद वह वहां क्या खोज रहे हैं। मगर उनकी जिज्ञासा आंखों को चारों ओर घुमा देती थी कि कहीं कोई ऐसा अवशेष ही दिख जाए, किशन राम की सौते सौतेली माँ का घाघरा पिछौरा ही दिख जाए जिससे शंका टले। और तभी पाँव के एकदम समीप कोई कपड़ा उनके पाँव से लग गया और पांडे जी चौंक कर पीछे हट गए। देखा किशन राम की काली दो पलिया टोपी थी जिसे चंद्रा बहुरानी से रोटियां लेते में वह लोहे के तसले की तरह आगे फैला देता था। किशन राम, ओम विष्णु। पांडे जी को लगा तसले की तरह फैली हुई उस टोपी के पास ही किशन राम भी है और याचना भरी आंखों से उन्हें घूर रहा है। महाराज, हे राम! व्यथा से पांडे जी की आंखें गीली हो आईं। आशंका के प्रमाण सिद्ध हो जाने से पांव अपने आप हल्के हो आए और पांडे जी पीछे लौट आए। गांव की ओर जाने वाली सड़क पकड़ने के लिए थोड़ी दूर और सुयाल के किनारे किनारे ही चलना था, मगर शमशान भूमि से जरा ऊपर पहुंचते ही फिर पांव भारी पड़ने लगे। लगा किशन राम पीछे छूट गया है, पीछे छूट गया है और टोपी फैलाए हुए आखिर क्या मांगना चाहता रहा होगा किशन राम अपने अंतिम क्षणों अंतिम क्षणों में? सिर्फ यही तो कि उसकी Pret -मुक्ति हो जाए।
शायद मरते समय किसी से कह भी गया हो कि उन्हें इस बात की याद दिला दी जाए कि उन्होंने उसका तर्पण करने का आश्वासन दे रखा था। अंतिम दिनों में अपनी मुक्ति की जो आश्वस्ति किशन राम की आंखों में आ गई थी, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी मरणोत्तर आत्मा वही खोजती फिर रही हो कि पांडे जी उसका तर्पण करते भी हैं कि नहीं। पांडे जी अनुभव कर रहे थे कि किशन राम उनको पीछे लौटा लेना चाहता है और उससे मुक्ति का एकमात्र उपाय यही है कि उसका तर्पण कर दिया जाए। अपने मन की तमाम दुविधाओं से मुक्ति का यही मार्ग शेष था, मगर जाति बिरादरी के लोगों की जानकारी में कुछ भी करना संभव नहीं था। यहाँ इस सुयाल घाटी के एकांत में तो सिर्फ वही ईश्वर साक्षी रहेगा जिसके लिए मनुष्य मनुष्य सब एक हैं। मगर एकदम शमशान के समीप ही तर्पण करने से कोई आता जाता प्रश्नवाचक आंखों से घूरने लगेगा और कोई कहीं यह अफवाह ही ना फैलावे कि पैसे के लोभी ब्राह्मण अब चोरी चोरी से शूद्रों का पौरोहित्य भी निभाने लगे हैं। थोड़ी ही ऊपर एक पतली धारा सयाल से मिल रही थी। पांडे जी आगे बढ़े और संगम के पास एक ऊंची शिला पर पोटली रख दी। पोटली खोलने में लो, लोटा लुढ़क पड़ा। पांडे जी का मन भर आया। जल भरकर लोटा उन्होंने नदी किनारे की मिट्टी में वेदी जैसी बनाकर रख दिया। जिंदगी भर तो यजमानों की हथेलियों से हथेली से दान ही ग्रहण किया था। आज थोड़ा सा दान अपने सेवक के नाम पर स्वयं भी क्यों न कर ले। मन के उदार होते होते पांडे जी यह भी भूल गए कि वह एक शूद्र का तर्पण कर रहे हैं। थाली, ग्लास और कटोरा भी उन्होंने निकाल लिया। थाली में जौ तिल डाल लिए, थोड़ा सा कुछ भी बीन लाए और सारी सामग्री ठीक कर लेने के बाद पहले तिलांजलि देने के लिए किशन राम प्रेम प्रेतार्थ प्रेतार्थ कहते कहते उनका मन हो आया कि शमशान के पास पड़ी हुई किशन राम की टोपी उठा लाएं और उसी में जौ तिल छोड़ दें। किशन राम का तर्पण करके गांव के एकदम समीप पहुंच जाने पर पांडे जी को याद आया कि कल ही उन्हें अपने पिताजी का श्राद्ध भी तो करना है और पहले एक शूद्र का तर्पण करने के बाद फिर अपने धर्मप्राण और शास्त्रजीवी पिता का श्राद्ध। पांडे जी ने अपने हाथों की ओर देखा, लगा हाथ अशुद्ध हो गए हैं। उद्विग्न होकर अपने मुंह पर उंगलियां फिराईं, फिर सुरती तोड़ने की जैसी गंध अनुभव हुई। पांडे जी सोच रहे थे कि यूं चोरी चोरी शूद्र का तर्पण करने के बाद बिना घर वालों से कुछ कहे सुने उन्हें पिताजी का श्राद्ध कदापि नहीं करना चाहिए। स्वर्गस्थ पितृ के प्रति यह छल अनिष्टकर ही होगा। पांडे जी जानते थे कि अछूतों के प्रति तमाम मानवीय उदारताओं के बावजूद जातीय संस्कार की एकांत निष्ठा और कट्टरता उनके पिता में थी, जिसने जीवन भर शास्त्र विरुद्ध कोई कर्म नहीं किया। उसी का श्राद्ध अशुद्ध हाथों से कैसे किया जा सकता है?
गांव समीप आता जा रहा था, मगर पांडे जी एकदम थक गए थे। उन्हें भय लग रहा था कि शुद्ध मन से श्राद्ध करने के लिए उन्हें सत्य बोलना ही पड़ेगा, फिर चाहे घर वालों और बिरादरी में कैसी भी अप्रिय प्रतिक्रिया क्यों ना हो। उन्हें लग रहा था कि किशन राम की Pret -मुक्ति हो गई है, लेकिन उसके पश्चाताप का प्रेत उनसे चिपट गया है। किशन राम की याद आने पर माथे का पसीना पोंछते हुए उन्होंने पुनः शमशान की दिशा की ओर आंखें उठाईं तो इस बार उन्हें लगा कि एक अस्ताचलगामी यानी अस्त होता हुआ, अस्ताचलगामी अस्त होता हुआ सूर्य और उनके बीच में इस समय उनका अपना ही प्रेत लटका हुआ है। और सौतेली माँ को फूंक कर धीरे धीरे लौटता हुआ किशन राम दूसरे रास्ते से आता हुआ पांडे जी को देखकर रुक गया और महाराज कहते हुए दंडवत में झुका। तो आंखों पर से हाथ हटाते ही पांडे जी को किशन राम का नंगा सिर दिखाई दिया। बीच सिर में जहां बाल नहीं रह गए थे, पसीने की बूंदें ठीक ऐसे ही चमक रही थी जैसे जौ तिल थाली में पानी की बूंदें बिखरी हुई हों। और जीता रहे कहने को हाथ ऊपर उठाते हुए पांडे जी को ऐसा लगा जैसे आसमान में लटके हुए किसी प्रेत को नीचे गिरा रहे हों। तो यही कहानी समाप्त हो जाती है। आशा करती हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। यह कहानी एक दुनिया समानांतर में भी संकलित है और इसके लेखक शैलेश मटियानी जी हैं।